अब समय है एक कहानी का, और आज की हमारी कहानी है अंडे का फंडा, जिसे लिखा है अपर्णा अथरेया ने, जिसके चित्र बनाए हैं स्वाति अग्रवाल ने, और जिसका अनुवाद किया है पंकज चतुर्वेदी ने, और जिसे प्रकाशित किया है प्रथम बुक्स ने। छह साल की काव्या को चिड़ियों के साथ खेलना बहुत पसंद है। उसे अपने खेत में गायों को खिलाने में बहुत मज़ा आता है। एक सुबह उसने ज़ोर से आवाज़ लगाई, नमस्ते। दादी ने आवाज़ लगाई, काव्या, अंडे गिनने में ज़रा रघु की मदद कर दो। रघु अंडे गिन रहा था। एक, दो, तीन, चौदह। ओए, मेरी चप्पल नीचे रखो अभी, इसी वक्त। वो फिर से गिनने लगा, बारह, तेरह। ओए, मैं तेरह पर था या बारह पर? रघु सोच में पड़ गया। रघु ने सारे अंडे टोकरी से बाहर निकाले और एक बार फिर से गिनने लगा। एक, दो, सोलह। पुनीत, मेरी साइकिल को मत छुओ। पंद्रह, सोलह। अरे नहीं, मैं कहाँ था? उसने काव्या से कहा। अभी मैं सारे अंडे इकट्ठे कर लेता हूँ, हम गिनती बाद में करेंगे। काव्या बोली, मैंने स्कूल में गिनती करने का एक सरल तरीका सीखा था। तुमको बस एक से दस तक गिनती करनी है। बड़ी संख्या गिनना तो कठिन है, लेकिन छोटी संख्या गिनना आसान है, है ना? रघु बोला, हाँ, मैं तो करोड़ तक गिन सकता हूँ, लेकिन दस तक गिनना तो बहुत सरल है। दस अंडों को एक टोकरी में रखो और फिर एक नई टोकरी ले लो। फिर से एक से दस तक गिनती करो। अब तुम्हारे पास दस अंडों वाली कई टोकरियाँ हो जाएँगी। रघु ने काव्या को देखकर मुंह बनाया। रघु ने दस अंडे गिने और उन्हें टोकरी में रखा। फिर उसने दूसरी टोकरी ली और उसमें भी दस अंडे रख दिए। उसने उतावलेपन से कहा, मैंने सारे अंडे इकट्ठे कर लिए हैं। क्या तुम बता सकती हो कि हमारे पास कितने अंडे हैं? काव्या ने पूछा, तुम्हारे पास अंडों से भरी कितनी टोकरियां हैं? रघु ने जवाब दिया, दस अंडों से भरी पांच टोकरियां, यानी पचास अंडे। काव्या ने कहा, अरे तुमने इतनी जल्दी कैसे गिन लिया? दादी ने पूछा। अजी, दस अंडे एक टोकरी में, हमारे पास पांच टोकरियां हैं। ऐसे में दस जमा दस जमा दस जमा दस जमा दस, अंडों की पांच टोकरियां यानी कि पचास अंडे, काव्या ने कहा। काव्या और रघु दादी के साथ बाजार गए। उन्होंने अंडे बेचने का आनंद लिया। घर पर आकर उन्होंने पैसे गिनने में दादी की मदद की। रात के खाने में उन्होंने भात के साथ मज़ेदार अंडा सांभर खाया।
तो ये थी बच्चों हमारी आज की कहानी अंडे का फंडा, जिसमें जैसे हमने पिछली एक्टिविटी में चीज़ों के ग्रुप बना के उन्हें गिना, वैसे ही इन्होंने यहाँ कितने अंडों का एक ग्रुप बनाया? बिल्कुल सही, दस अंडों का एक ग्रुप। और इनके पास कितने ग्रुप थे? अरे वाह, फिर से सही जवाब, पाँच ग्रुप। तो दस अंडे एक ग्रुप में और ऐसे पाँच ग्रुप, यानी दस जमा दस, यानी टेन प्लस टेन जो हुए ट्वेंटी। फिर ट्वेंटी और टेन हुए थर्टी, फिर थर्टी और टेन हुए फोर्टी, और फोर्टी और टेन हुए फिफ्टी, यानी five times ten is fifty, यानी five into ten is equal to fifty.